उत्तर प्रदेश में bjp की सहयोगी अपना दल की प्रमुख और केंद्रीय मंत्री anupriya patel ने भी अब अपने प्रत्याशियों को घोषित कर दिया है। जी हां, आपको बता दें कि अपना दल को भारतीय जनता पार्टी ने उत्तर प्रदेश की दो सीटें दी थी, जिसमें मिर्जापुर और रॉबर्ट संगत के नाम शामिल थे। मिर्जापुर सीट से anupriya patel ही इस बार खुद चुनाव लड़ने जा रही हैं। वहीं इस सीट से लगातार आपको बता दें कि वो दो बार से सांसद भी रह चुकी हैं। रॉबर्ट संगत से उन्होंने रिंकी कोल को मैदान में उतारा है। वहीं रॉबर्ट संगत से आपको बता दें कि फिलहाल अपना दल के पकौड़ी लाल कोल सांसद हैं, रिंकी कोल उनकी बहू है। रिंकी कोल मिर्जापुर की छियानवे विधानसभा सीट से फिलहाल विधायकी पद पर हैं। वहीं आपको बता दें कि छियानवे से विधायक राहुल कोल के निधन के बाद रिंकी पटेल को anupriya patel ने उपचुनाव में भी मौका दिया था और उन्होंने जीत भी हासिल की थी। राहुल कोल रिंकी कोल के पति हैं। तो आप देखें कहीं ना कहीं परिवार के ही जो जन हैं वो इन सीटों से चुनावी मैदान में उतरे हैं। रॉबर्ट संगत से उतरी रिंकी कोल पति राहुल कोल के निधन के बाद राजनीति में आई थी। पिछले साल राहुल कोल की कैंसर से मौत हो गई थी, जिसके बाद राहुल कोल 2022 में लगातार दूसरी बार अपना दल से छियानवे विधानसभा सीट से विधायक बने थे। भारतीय जनता पार्टी से गठबंधन के प्रत्याशी राहुल प्रकाश कोल सभी सियासी समीकरण ध्वस्त करते हुए 40 वर्ष का रिकॉर्ड तोड़ लगातार दूसरी बार जीते थे और इससे पहले साल 2017 के चुनाव में भी उन्होंने बड़े अंतर से जीत दर्ज की थी। राहुल ने बसपा के धनेश्वर गौतम को लगभग सत्तावन हजार मतों से पराजित किया था और तब उनकी गिनती उत्तर प्रदेश के सबसे युवा विधायकों में हुई थी। मिर्जापुर में युवा विधायक के रूप में राहुल कोल अपनी एक जगह बना चुके थे। वहीं अब अगर आप देखें तो अपना दल ने अपने जिन दो प्रत्याशियों को चुनावी मैदान में उतारा है, कहीं ना कहीं दोनों ही सीटों से परिवार का जो परिवार के जो सदस्य हैं वो ही इस बार चुनावी मैदान में उतरे हैं। अब देखना यह है कि अब जो उत्तर प्रदेश में चुनाव होने वाले हैं, बची दो सीट, बची कुछ सीटों पर अब किस तरह से उत्तर प्रदेश का राजनीतिक समीकरण बदलता है।